उदाहरन दो वित्ती वर्ष 2012-2013 में मकान किराया भत्ता छोड़ कर एक वेक्ती की वार्षिक आए 4,80,000 रुपे है उसने 36,000 रुपे भविशनिधी में, 18,000 रुपे जीवन भीमा प्रीमियम में और 20,000 रुपे राष्टी बचत पत्र योजना में जमा किया उसे वार्षिक दे आएकर पर 3% शिक्षा कर भी देना पड़ता है यदि वह 1500 रुपे प्रती महा आएकर 10 महा तक जमा करता है तो 6 आएकर की राषी बताईए आएकर गढ़ना करने के पहले भविश्य निधी, जीवन भीमा एवं राष्टी बचत पत्र में नियोजित राषी अधिक्तम 1,00,000 रुपे कर मुक्त है आएकर की दरें निम्नानुसार हैं क्रमांक कर्योगि सीमा आएकर की दर पहला 2,00,000 रुपे तक कोई आएकर नहीं दूसरा 2,00,000 एक रुपे से 5,00,000 रुपे तक 10 प्रतिशत हल वार्शिक आए हल वार्शिक आए बराबर 4,80,000 रुपे पहला भविश निदी मे जमा राशी बराबर 36,000 रुपे नमबर 2,00, जीवन बीमा मे जमा राशी बराबर 18,000 रुपे तीसरा राश्ट्री रुपे बचत पत्र योजना मे जमा राशी बराबर 20,000 रुपे कुल जमा राशी बराबर 36,000 रुपे जो है हमारा भविश निदी मे जमा राशी धन 18,000 रुपे जो है हमारा जीवन बीमा में जमा राशी और 20,000 रुपे जो है राश्टी बचत पत्र में पत्र योजना में जमा राशी है कुल जो योग है कुल जमा राशी का जो योग है 74,000 रुपे कर योग आए कर योग आए बराबर चार लाख असी हजार रुपे रुपे रिण 74,000 रुपे घटाने पर प्राप्त होंगा चार लाख छे हजार रुपे रुपे रिण दो लाख रुपे का 10 प्रतिशत चुकि 2,000,000 रुपे तक कोई आएकर नहीं लगता है इस तरह से बराबर 2,000,000 रुपे रुपे रिण गुणित इसका 10 प्रतिशत निकालेंगे चार लाख छे हजार में से 2,000,000 को घटाने पर हमें प्राप्त होंगा 2,000,000 रुपे इसका 10 प्रतिशत निकालने के लिए गुणित 10 बटा 100 बराबर यह हमें प्राप्त होंगा 20,000,000 रुपे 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 का 3 प्रतिशत हम ग्याद करेंगे तो 3 प्रतिशत ग्याद करने के लिए हम क्या करेंगे यहाँ पे बराबर 20,600 गुड़ी 3 बटा 100 और इसको हल करने पर प्राप्त होंगा 618 रुपे अब हम कुल दे आयकर निकालेंगे कुल दे आयकर कुल दे आयकर जो है हमारा वो होंगा 20,600 रुपे धन 618 रुपे हमारा शिक्षकर निकला है और इसको जब हम योग करेंगे तो प्राप्त होंगा 21,218 रुपे दस महा में जमा किया गया आयकर बराबर 1500 रुपे प्रती महा किया था तो 1500 गुणित 10 बराबर 10 मह है तो 15,000 रुपे उसने 10 मह में किया गया जमायकर 15,000 रुपे होंगा तो 6 शेश दे कर शेश दे कर शेश दे आयकर बराबर 21,218 रुपे में हम घटाएंगे 15,000 रुपे उसने पहले ही जमा कर चुका है कटोती के रुप में तो 21,218 में 15,000 को घटाएंगे तो 6,218 रुपे जो है 18 रुपे शेश दे कर आयकर होंगा इस तरह से हमने ग्याद किया कि शेश दे आयकर जो है 10 मा की कटोती के बाद 6,218 रुपे होंगा 10 उधारण का हल है